हेलो स्टूडेंट्स, जय हिंद। तो एक बार फिर से आज का वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज का वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्लास टेंथ का गणित का वर्कशीट नंबर ट्वेल्व, यानी कि कक्षा दसवीं का गणित का कार्यपत्र बारह है और ये जो डेट है two eight two thousand twenty one का वर्कशीट है। ठीक है, तो जैसा कि पता था अभी तक आपका जो वर्कशीट जो भी आ रहा था वो आ रहा था जनरल वर्कशीट आ रहा था। अब आपकी जो सिलेबस की वर्कशीट है वो आएगी। तो आज आपका फर्स्ट चैप्टर का यानी कि चैप्टर वन का वर्कशीट आया है नंबर सिस्टम्स के बारे में, उसके बारे में पढ़ना। तो यहाँ पे देखो कुछ दे रखा है याद करने वाले कि अभाज्य संख्या क्या होता है, गुणनखंड क्या होता है। तो अभाज्य संख्या वह संख्या जिसका केवल दो गुणनखंड हो, कोई भी ऐसी संख्या जिसका केवल दो ही गुणनखंड होगा, एक तो एक होगा और एक खुद होगा इटसेल्फ, ठीक है, एक अपने आप। जैसे तीन, तो तीन एक अभाज्य संख्या है क्योंकि एक तो एक से कट रहा है, एक तीन से कट रहा है। दो एक अभाज्य संख्या, एक एक से कट रहा है, एक अपने आप से कट रहा है। चार अभाज्य संख्या नहीं है, वो भाज्य संख्या है। क्यों चार भाज्य संख्या? क्योंकि वो एक से कट रहा है, दो से और चार से, तो इसका दो से ज़्यादा गुणनखंड हो गया। ठीक है, तो ये सब हमें बताना गया था। गुणनखंड मतलब था कि वो किसके आता था, कि वह संख्या जो दी गई संख्याएं को विभाजित करता है वो गुणनखंड होता है। फिर गुणनखंड वृक्ष इस तरह से, जैसे देखो पंद्रह हज़ार चार सौ अस्सी, तो ये पहले दो से जा रहा था कितने पे, ठीक है, फिर ये दो से जा रहा कितने पे, फिर इधर दो से जा रहा था कितने पे, फिर ये तीन से जा रहा था, ठीक है। इस तरह से हम अलग अलग पूरा इस तरह से निकालेंगे, क्या हो गया, गुणनखंड वृक्ष हो गया। फिर इसके बाद देखो और आपको पढ़ना है ये सब एक्सरसाइज, जो ये सारे क्वेश्चन है, एक्सरसाइज वन पॉइंट वन देखो आपका नहीं आ रहा, ठीक है, एक्सरसाइज वन पॉइंट टू का ये जो भी क्वेश्चन दिया गया एन सी ई आर टी से, तो आप लोग इसके करने के साथ साथ वो भी करोगे कि हम किसी भी संख्या को जैसे साठ का एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात किए, आठ और साठ का एल सी एम और एच सी एफ ज्ञात कीजिए। तो हम पहले आठ का गुणनखंड लिख लेंगे इस तरह से क्या क्या है, और साठ का लिख लेंगे, निकाल लेंगे क्या है, ठीक है। उसके बाद जो दोनों में पेयर बनेगा, जैसे एक तरह से हम बता देते हैं कि जैसे आठ का आप लोग गुणनखंड निकालोगे ना, आठ का बच्चों, तो इस तरह से आठ का आएगा क्या, दो चार पे जाएगा, फिर दो से जाएगा, फिर दो से एक पे जाएगा। फिर इसी तरह से अगर जो साठ का निकालोगे तो दो से गया ये तीस पे, फिर यहाँ से दो से जाएगा पंद्रह पे, फिर जाएगा तीन से पाँच पे, फिर जाएगा पाँच से एक पे। तो हम यहाँ से देखें कि आठ का आया था दो गुने दो गुने दो, पंद्रह का क्या आया था बच्चों, पंद्रह का आया था, फिफ्टीन का आया था two into two into three into five, यही आया था ना पंद्रह का, ठीक है। तो अब यहाँ से हम लोग देखेंगे, यहाँ से हम लोग देखेंगे कि नंबर दोनों में जोड़ा बन रहा था दो और दो का, बस। तो एच सी एफ जो है स्टूडेंट्स, एच सी एफ, इसका जो एच सी एफ आ जाएगा, इसका एच सी एफ जो आएगा क्या आएगा, जो दोनों में मिलेगा उसी को लिखेंगे, दोनों को एक बार, तो दो गुने दो क्या आ जाएगा चार।
और अगर जो वही हम बात करें इसका एलसीएम का, तो एलसीएम का तो जो दोनों मिल रहा था उसको तो लिखेंगे ही, तो दो गुने दो चार तो आएगा ही आएगा, प्लस में जो नहीं मिल रहा उसे भी लिखेंगे दो गुने तीन गुने पाँच, तो टू थ्री या सिक्स, सिक्स फाइव या थर्टी। इस तरह से हमारे जगह कमी के कारण देखो हम डायरेक्ट लिख देते हैं टू थ्री या सिक्स फाइव या थर्टी, और इसका एलसीएम आ गया एक सौ बीस। अभी हम कॉपी में करके बता रखे हैं जो क्वेश्चन आज का दिया गया है, तो इस तरह से एलसीएम और एचसीएफ निकाल सकते हैं। फिर आपको एक फॉर्मूला याद करना कि जैसे दो एक नंबर है ए और बी, तो ये दोनों का जो एचसीएफ होगा, ए और बी का एचसीएफ और ए और बी का एलसीएम, ये दोनों को गुना करोगे तो ये क्या आएगा, ये बराबर होगा किसका, वो दोनों नंबर का गुणनफल का, ए इंटू बी। ठीक है, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है HCF of A and B multiply LCM of A and B equal to A into B. ठीक है बच्चों, उम्मीद करते हैं ये भी चीज़ आपको समझ में आ रहा होगा। फिर यहाँ पे एक उदाहरण नंबर तीन दे रखा है आपको, एग्जाम्पल नंबर थर्ड, और जो कि आज का वर्कशीट का ये क्वेश्चन भी है, लास्ट क्वेश्चन तो हम किए भी नहीं है, कि जांच कीजिए कि एन किसी भी, और ये आपका बुक का भी क्वेश्चन है वन पॉइंट टू में, ठीक है, आराम से करना, कि किसी भी मान के लिए ट्वेल्व एन का अंक जीरो पर समाप्त होता है या नहीं, जहां एन एक प्राकृतिक संख्या। ये बोला कि बारह पे पावर एन है तो ये क्या जीरो से समाप्त होगा, इसका कोई भी, जैसे बारह का स्क्वायर, बारह पे पावर वन बारह, बारह का दो लिए एक सौ चौवालीस, इस तरह से कभी भी जीरो आएगा नहीं। तो ये बोला कि कोई भी संख्या जीरो पर समाप्त होगी, अगर जो लास्ट मान लो उसके लास्ट में जीरो आ रहा है, इसका मतलब वो या तो दस से कट रहा होगा या फिर पाँच से कट रहा होगा, ठीक है, यानी कि उसका गुणनखंड या तो दो होगा या फिर पाँच आता होगा, तब वो न संख्या, क्योंकि दस का तो वो संख्या क्या होगा, तो यह संख्या जीरो से होगा। तो अंकित करते हैं अब कि बारह का प्रेम है क्या होगा, तो बारह का निकालोगे इस तरह से तो देखो आएगा दो छः फिर दो तीन, तो इसका क्या आया दो पे पावर दो गुने में तीन, मतलब दो गुने दो, तो ये तो है ही नहीं इसका। अतः बारह का गुणनखंड केवल दो है परंतु पाँच नहीं है, लेकिन क्या आना चाहिए, दो और पाँच दोनों आना चाहिए, तभी ये तभी ये क्या हो सकता था, जीरो से समाप्त हो सकता है। तो यही होगा कि अतः बारह का गुणनखंड में केवल दो है परंतु पाँच नहीं है, इसलिए बारह एन का अंक जीरो पर समाप्त नहीं होती है, जीरो पे समाप्त नहीं होगा। ठीक है, तो हम ये बता दें कि आज का ये जो वर्कशीट का फोर का आंसर है, वर्क क्वेश्चन नंबर फोर का जो आंसर है बच्चों, ये यही आपको लिखना पड़ेगा। ठीक है, अभी हम जब वर्कशीट करा लेते तो अब देखो हमें क्या है, हमें क्वेश्चन दे रखा है, क्वेश्चन हमें दे रखा है ये कि बत्तीस हजार सात सौ साठ का अभाज्य गुणनखंड के रूप में व्यक्त कीजिए, मतलब इसे हमें एक फैक्टर निकालना है। ठीक है, तो कैसे निकालेंगे। दूसरा क्वेश्चन है कि अभाज्य गुणनखंड विधि से एचसीएफ और एलसीएम निकालिए, यही गुणनखंड विधि से पंद्रह और बारह का, अठारह और पैंतालीस का। तीसरा प्रश्न था कि हमें तीन सौ बीस और एक सौ बीस का एलसीएम दे रखा है नौ सौ साठ, तो तीन सौ बीस और एक सौ बीस का एचसीएफ क्या होगा, ठीक है, एचसीएफ निकालना था। ठीक है बच्चों, और चौथा क्वेश्चन में वही है कि जांच कीजिए ट्वेल्व एन के अंक जीरो पर समाप्त होता है या नहीं, तो हमें तो बता ही दिए, तो इसका आंसर आप लोग फोर्थ का ये लिख लोगे। बाकी तीन क्वेश्चन का आंसर हम नीचे आपको भी समझा रहे हैं। तो पहले देखो हमें क्या करना था, इसका गुणनखंड निकालना था, हम निकालेंगे। दो से लगाए तो दो से गया देखो टू वन जा टू बच गया एक, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, फिर बच गया वन, टू एट जा सिक्सटीन। फिर दो से लगाएंगे तो टू एट जा सिक्सटीन, टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, ठीक है। फिर जीरो को जीरो लिख दिए। यहाँ पे लगाए टू फोर जा एट, फिर एक था तो पहले जीरो से लगाएंगे फिर नाइन से लेंगे, तो टू नाइन जा एटीन, फिर बच गया एक, तो टू फाइव जा टेन। फिर यहाँ से देखिए कितने से, अब लास्ट में फाइव आ रहा है तो ये दो से तो नहीं जा रहा है, तब हम तीन से देखेंगे तो आप तीन का डिविलिटी रूल चेक करना कि चार प्लस नौ प्लस पाँच। तीन से चेक करने का तरीका होता है कि ऐड करो और जब तीन के टेबल में आ रहा है तब तीन से जाएगा, तब आप लोग डिवाइड करें, नौ चार तेरह पाँच अट्ठारह, तीन से जा रहा है तब करेंगे। देखो थ्री वन जा थ्री बच गया एक, थ्री थ्री जा नाइन बच गया एक, थ्री सिक्स जा एटीन बच गया एक, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अभी भी देखो तीन एक चार, चार छः चार दस पाँच पंद्रह, तीन से जा रहा था, फिर तीन से लगाए तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिर पाँच से लगाए फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फाइव वन जा फाइव, फिर सात से लगाए, फिर तेरह से लगाए, तो इसको निरूपित इस तरह से कर देंगे हम फिर, ठीक है। इस तरह से आ गया इसका, ठीक है, ये आ गया। इसे चाहो तो और लिख सकते तो दो तीन बार था तो दो पे पावर तीन गुने तीन का स्क्वायर गुने पाँच गुने सात गुने तेरह। आंसर चेक करने का तरीका है कि ये सभी को आप मल्टीप्लाई करना, अगर जो यही नंबर आ रहा है तो सही है, अदरवाइज गलत है। क्वेश्चन नंबर दो जो था बच्चों, हमें क्या करना था क्वेश्चन नंबर टू में एच सी एफ और एल सी एम निकालना था गुणनखंड विधि से। तो पहले हम दोनों का गुणनखंड निकालेंगे। पंद्रह का क्या होगा, तीन गुने पाँच, बारह का क्या होगा, देखो हम पहले तीन ले लिए थे, आप लोग बात वही पड़ेगा, आप लोग पहले दो से भी लोगे ना तो छः, फिर दो से तीन, फिर तीन से एक, ठीक है। तो दो पे दो का स्क्वायर गुने तीन लिख सकते हो, यानी कि दो गुने दो गुने तीन, ठीक है। अब देख लिए, अब दोनों में मिल क्या रहा था, तो दोनों में मिल रहा था common factor, highest common factor तीन, तो एच सी एफ तो हो गया इसका तीन। एल सी एम क्या बताए थे, जो दोनों में मिलेगा उसे तो एक बार लिखना है, जो नहीं मिलेगा उसे भी लिखना है। तो यहाँ से दो दो नहीं मिल रहा था, यहाँ से पाँच, तो तीन गुने दो गुने दो गुने पाँच, थ्री टू या सिक्स, सिक्स टू या ट्वेल्व, फाइव या सिक्सटी। तो पंद्रह और बारह का एच सी एफ तो हो गया, एच सी एफ तो आ गया था तीन और एल सी एम आ गया था कितना साठ। एल सी एम कितना आ गया था स्टूडेंट, साठ आ गया था, ठीक है। इसी तरह से हमें करना था अट्ठारह और पैंतालीस का, कितना करना था बच्चों, एटीन और फोर्टी फाइव का। तो अट्ठारह और पैंतालीस का देखेंगे हम लोग स्टूडेंट्स, तो अट्ठारह और पैंतालीस का देखेंगे तो अट्ठारह और पैंतालीस का देखेंगे तो अट्ठारह का क्या था, दो से लगाए नौ पे, फिर तीन से लगाए तीन पे, फिर तीन से लगाएंगे एक पे, ठीक है। फिर क्या था, इसे इसे देखेंगे तो तीन से गया पहले पंद्रह पे, फिर तीन से जाएगा पाँच पे, फिर ये। अब देखिए इसमें दोनों में तीन और तीन दो बार मिल रहा था, तो तीन गुने तीन, ये तो इसका आ गया H C F. L C M क्या आएगा, जो मिल रहा था वो भी लिखेंगे, जो नहीं मिल रहा है उससे भी लिखेंगे, दो गुने पाँच, तो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ठीक है, ट्वेंटी सेवन को फाइव से कर देंगे, देखो सॉरी थ्री थ्री जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, सॉरी एटीन फाइव जा नाइन्टी, तो ये आ गया एल सी एम और ये आ गया एच सी एफ। प्रश्न संख्या जो तीसरा था बच्चों वो था कि ये दोनों का एल सी एम दे रखा है नौ सौ साठ, ठीक है, हमें एच सी एफ निकाला था, हम लिखेंगे एच सी एफ फार्मूला लिखेंगे कि H C F of A and B into L C M of A and B equal to A into B. अब यहाँ से हमें एच सी एफ निकालना है, एच सी एफ निकालना है तो एच सी एफ को इधर ही रहेंगे, ये एल सी एम मल्टीप्लाई में था, इधर डिवाइड आ गया, A into B into L C M, यानी कि ए का वैल्यू ये था, दोनों नंबर ये था, एस और उसका एल सी एम क्या था नौ सौ साठ, पहले जीरो को जीरो से काट दिए, ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स, एट फोर जा थर्टी टू, जीरो को जीरो लिख देंगे तो फोर्टी आ गया आंसर। यानी कि ये दोनों संख्या का जो है बच्चों किसका तीन सौ बीस और एक सौ बीस का चालीस जो होगा वो एच सी एफ होगा, ठीक है। और फोर्थ क्वेश्चन आपको हम बता ही दिए कि फोर्थ क्वेश्चन में आपको क्या करना है, ये पूरा आंसर आपको लिख देना है, ये पूरा लिख देना है, ठीक है। यहाँ से जो भी हल कर रखा है समझा दिए कैसे करोगे, ठीक है बच्चों। तो आज का वर्कशीट बेहद ही आसान था और उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। तो आज का सेशन कितना यूजफुल था, आप लोग प्लीज़ कमेंट करके रिप्लाई जरूर करना। तो फिर मिलते हैं बच्चों अगले क्लास में, जब तक आप लोग घर पे सेफ रहो, सुरक्षित रहो। जय हिंद।